नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। आज के इस वीडियो में देखेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस जो भर्ती हुई है, सिपाही भर्ती 28/1-2019 का प्रथम पाली का गणित का पेपर देखेंगे। मतलब गणित के क्वेश्चंस पूछे गए थे आपके 19, ठीक है। हर में आप देखेंगे दोस्तों आपका थोड़ा थोड़ा फ्लक्चुएट कर रहा है, किसी में 10 15 ऐसे ऐसे क्वेश्चंस, अधिकतर क्वेश्चन रीजनिंग बढ़ जा रहे हैं, कहीं ऐसे करके आपका मैनेज करके दिया गया है, ठीक है। तो इसमें हमको नहीं देखना, आपको देखना है कि 19 क्वेश्चन है। तो पहले पेपर का पहला क्वेश्चन देखते हैं, मतलब 28/1/2019 का जो है प्रथम पाली का पेपर देखेंगे। तो क्वेश्चन क्या है ये पढ़ते हैं। एक वस्तु 2500 रुपये में खरीदी गई, दुकानदार इसकी कीमत जो है अंकित कीमत पर 12% की छूट की अनुमति देता है और फिर भी 10% लाभ प्राप्त करता है। वस्तु की अंकित कीमत क्या है या फिर ज्ञात कीजिए। देखिए ऐसे क्वेश्चंस को आप जो है, मैं जो भी यहाँ पर बताऊंगा ज़्यादा फॉर्मूला नहीं, बस आप जो जो चीज़ें बोला है उसको करिए, बस आंसर निकल जाता है। जैसे बोला जा रहा है कि वस्तु कितना है, 2500 रुपये का है, तो 2500 रुपये में कोई खरीदा गया, दुकानदार क्या कर रहा है, इसकी अंकित कीमत पर 12% की छूट देता है। तो दोस्तों जब 12% का कोई भी छूट देगा, ठीक है, तो क्या हो रहा है, फिर भी छूट देने के बाद भी क्या होगा, 10% का लाभ हो रहा है। तो पहले हम 10% का लाभ इसमें कर लेते हैं, यानी 10% के लिए क्या करेंगे, 110 करेंगे और बटा के 100 कर देंगे, ठीक है। और ये कब हमको लाभ हो रहा है, जब हम 12% का छूट दे रहे हैं। तो जब छूट देते हैं तो हम करते हैं 88 बटा के 100 लिखेंगे, जब छूट देंगे तब। लेकिन हमको यहाँ पर उल्टा करना होगा क्योंकि हम यहाँ पर उल्टा पहले ही कर चुके हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो आपको पता चलेगा क्यों किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या कर देंगे, 100 बटा के 88 कर देंगे, 100 जो है बटा के 88 कर देंगे। ये क्यों किया गया है, 12% की छूट देने के बाद, क्योंकि ये अंकित मूल्य है, ठीक है। इस पे हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए 10% का लाभ। कब, इतना छूट देने के बाद हमको लाभ चाहिए, ठीक है। इसके लिए हम जो है 100 बटा के अट्ठासी से इसमें क्या किए हैं, गुणा किए हैं, ठीक है। अगर छूट देना होता तो यहां पर वो वैल्यू आती और वहां पर अट्ठासी बटा के सौ हो जाता। आगे आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो पता चलेगा, बस इसी को सॉल्व करना है आपको। तो यहाँ पर जो है आप डायरेक्ट जो है 100 को 100 से काट दीजिए और 88 है, देखिए 11 अगर आप पहाड़े जानते हैं तो ग्यारह आठ अट्ठासी और यहाँ पर आपका ग्यारह दस बार में कट जाएगा, ठीक है। और छोटा करना चाहें तो यहाँ पर ये 4 हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा। फाइनली दोस्तों ये 4 है, ठीक है। यहाँ पर नीचे आप देख रहे हैं और यहाँ पर आपका जो है क्या है, इसको आप और छोटा कर लीजिए, यहाँ पर आप काटेंगे तो 2 हो जाएगा और यहाँ पर आप काटेंगे तो 1250 हो जाएगा। किसका, ये हो जाएगा 2500 का आधा। और आप छोटा करेंगे क्या हो जाएगा, 600, क्या हो जाएगा, 625 हो जाएगा और गुणा के आपका 5 बच गया, यानी 625 गुणा के 5, बस यही आपका राइट आंसर आ जाएगा।
पचास पच्चीस और पाँच दूना के आपका क्या दस और दो वो बारह, और उसके बाद पाँच छः तीस और एक आपका इकतीस, इकतीस सौ पच्चीस राइट आंसर आ जाएगा। यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। ये क्या आया है हमारा अंकित मूल्य आया है। अगर हम इकतीस सौ पच्चीस रुपए अंकित मूल्य रखते हैं, उसके ऊपर भी अगर हम बारह परसेंट का छूट देते हैं, यानी ऐसे लिखा गया इकतीस सौ पच्चीस गुणा के अट्ठासी बटा के सौ रखने के बाद, ठीक है, बारह परसेंट मतलब सौ में से बारह घटा देंगे तो अट्ठासी हो जाएगा। तो अट्ठासी बटा के सौ जब आ, लिखेंगे तब हमको क्या होगा, दस परसेंट का हमको जो है क्या मिलेगा, जो है लाभ भी प्राप्त हो जाएगा पच्चीस सौ रुपये में, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों हमको अंकित मूल्य कितना रखना होगा, इकतीस सौ पच्चीस रुपए, यही यहां पर पूछा गया है। ध्यान से एक एक चीज देखेंगे और सीखेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, चार प्रति वर्ष जो है प्रतिवर्ष का यह साधारण ब्याज है, प्रणाली के तहत कितने वर्ष में पंद्रह सौ दोगुने हो जाएंगे, मतलब पंद्रह सौ दोस्तों जो हो जाएंगे आपके तीन हजार हो जाएंगे। तो मतलब ये आपका पंद्रह सौ रुपये जो है ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे दो गुने, यानी हो जाएंगे तीन हजार। ये पूछा जा रहा है कितने वर्ष के बाद, तो ध्यान देंगे ये दोनों के डिफरेंस में कितना बढ़ा हुआ है, बढ़ा हुआ है पंद्रह सौ का। ये पंद्रह सौ ही हमको प्राप्त करना है। कैसे प्राप्त करना है, चार परसेंट के दर से। तो अगर आप चार परसेंट इसका निकालेंगे क्या होगा, पंद्रह चौके साठ हो जाएगा। साठ जो हो जाएगा वो चार परसेंट हो जाएगा किसका, साठ जो हो जाएगा चार परसेंट हो जाएगा किसका, पंद्रह सौ का। यहां पर बताया गया है पंद्रह सौ दोगुना करना है यानी तीन हजार करना है, लेकिन कितने चार परसेंट के ब्याज से, तो साठ ही होगा चार परसेंट की वैल्यू। कैसे हम निकाले हैं, देखिए जब ये अगर आप जानते हैं पंद्रह सौ में यहां पॉइंट लगाएंगे तो ये दस परसेंट की वैल्यू देता है, यहां पर पॉइंट लगाएंगे तो ये दोस्तों दो जीरो छोड़ के तो एक परसेंट की वैल्यू देता है। अगर एक परसेंट दोस्तों जो है पंद्रह है तो चार परसेंट पंद्रह चौके साठ हो जाएगा। तो ऐसे मैंने जल्दी से कर दिया है, तो साठ बराबर क्या हो जाएगा, चार परसेंट हो जाएगा। इसे आप आगे और भी क्वेश्चंस को लगा सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिए ये दोस्तों क्या है, ये चार परसेंट है, ये एक साल में होगा, ठीक है। क्या होगा, एक साल में हमको साठ मिलेगा और हमको प्राप्त करना है कितना, पंद्रह सौ। पंद्रह सौ नीचे साठ रख दीजिए एक साल के लिए, तो पता चल जाएगा कितने साल में ये हमको पंद्रह सौ प्राप्त हो जाएगा। तो एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए। अगर आप और छोटा काटना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट इससे काटेंगे, क्या हो जाएगा यहाँ पर तीन से काटिए तो आपका जो है तीन पाँच पंद्रह होता है, तो यहाँ पर जीरो जाएगा पचास हो जाएगा और तीन से आपका दो हो जाएगा और यानी कि काट देंगे पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस वर्षों में क्या होगा, पंद्रह सौ का चार परसेंट ब्याज से पंद्रह सौ और एक्स्ट्रा हो जाएगा, यानी ये दो गुना हो जाएगा। पंद्रह सौ क्या हो जाएगा, तीन हजार हो जाएगा। तो राइट आंसर इसका दोस्तों क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है तो क्या करेंगे आप, रिपीट करके देखिए, बहुत ही आसान तरीके से मैं समझा रहा हूं। नेक्स्ट देखिए यहां पर जो है एक हजार रुपए दो वर्षों में क्या हो जा रहा है, ग्यारह सौ चौवालीस दशमलव नौ हो जाते हैं, तो मूलधन पर सालाना किस दर से चक्रवृद्धि ब्याज लगाया गया है। मैंने यहां पर देखा सात सत्ते उनचास, यानी कि उनचास का ये आएगा सात परसेंट इसका राइट आंसर होगा। मैं रहता तो डायरेक्ट यहां पर मार देता।
क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो है मैंने जो ये टेबल करके बनाता हूँ दो वाले में, तो इसका जो है इसमें क्या होता है, इसमें एसआई आता है और दोस्तों जो है सीआई टोटल हो जाता है और डिफरेंस आपका ये वाला हो जाता है। ये मैं ट्रिक आपको बता दूंगा। लेकिन यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आप फॉर्मूला से जाते हैं तभी भी आप पता लगा लेंगे, ऑप्शन से जाएंगे तभी पता लग जाएगा। देखिए आपको ये पता है कि दो वर्षों में क्या हो रहा है, ये आपका एक सौ चौवालीस दशमलव नौ जो है बढ़ रहा है। लास्ट में आप देख रहे हैं कि सात सत्ते उनचास यानी सात परसेंट राइट आंसर होगा, या फिर आप एक एक ऑप्शन करके रख सकते हैं। लेकिन इसका जो बेसिक तरीका होता है वो ए बराबर, मतलब ये मिश्रधन है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है मिश्रधन बराबर यानी ए बराबर पी यानी मूलधन, ये मूलधन है, ठीक है, वन प्लस are यानी दर बटा क्या होता है हंड्रेड, और ऊपर पावर में क्या होता है टाइम यानी टी हो जाता है। तो इसी फॉर्मूला में अगर आप रखेंगे तो ये निकल जाएगा। इसको अगर आप ए को देखिए तो मिश्रधन होता है यानी ये टोटल वाला, तो ग्यारह चौवालीस दशमलव नौ रखिए और नीचे आपका क्या है एक हज़ार है, तो एक हज़ार का है, ये पॉइंट हटाने के लिए क्या कर दीजिए, इसको दस हज़ार कर दीजिए, पॉइंट नौ को जो है आप ले लीजिए, ऐसे ही पॉइंट हटा दीजिए, ठीक है। इसको मैं दस हज़ार कर दिया हूँ, तीन जीरो की जगह पे चार जीरो कर दिया हूँ, ठीक है। और पी के जगह पे क्या हो जाएगा, पी के जगह पे दोस्तों जो है वही वाला, ये मैं नीचे इसलिए पी को ही लेकर डायरेक्ट लेके आ गया हूँ यहाँ पर, ठीक है, समझ रहे हैं। देखिए यहाँ पर पी की जगह पे आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि ऐसे करके आपका ये बराबर क्या होगा, ये बराबर आपका जो है एक हज़ार दिया है तो एक हज़ार पी के स्थान भरेंगे, वन की जगह पे वन भरेंगे, आर की जगह पे क्या है, आर की जगह पे हमको नहीं पता है, रेट ही हमको बताना है, टाइम टी की जगह पे दो रख देंगे। तो ये सब नहीं रख रहा हूँ मैं, डायरेक्ट आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ। पी आपका पक्षांतर हो जाएगा, इधर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट नौ लिख सकते हैं, इसको डायरेक्ट क्या कर सकते हैं आप दस हज़ार लिख सकते हैं। इनको अगर काटेंगे तो ये एक सौ सात दे देगा और इसको काटेंगे तो ये सौ दे देगा, ठीक है, एक सौ सात बटा के सौ। तो अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा सौ और प्लस आपका क्या मिलेगा, यहाँ पर दर मिल जाएगा। तो दोस्तों एक सौ सात, ये आप देख रहे हैं एक सौ सात क्या हो जाएगा, सौ में से घट जाएगा, तो यानी सेवन परसेंट इसका दर या फिर आर हो जाएगा। लेकिन इतना बड़े फार्मूला में या फिर रख करके आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट अगर आप देखें तो मैं आपको ऐसे निकाल करके जो आपको एलसीएम बताता हूं, क्योंकि आप जानते हैं सीआई में, एलसीएम सॉरी बोल रहा हूं, सीआई और एसआई में क्या फर्क होता है। एसआई में क्या होगा, अगर सात परसेंट है इसका, तो मान लीजिए इसका क्या सात परसेंट, इसका सात परसेंट क्या होगा, यहाँ पर पॉइंट लेंगे सौ, यानी यहाँ पर दस, यानी सत्तर होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा सत्तर हो जाएगा। दो वर्ष का निकालना है तो यहाँ पर सत्तर सत्तर क्या हो जाएगा, एक सौ चालीस रुपए जो है क्या है ये आपका एसआई हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब सीआई आता है तो क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, सीआई आता है तो क्या होता है, हमको इसका भी मिलने लगता है। दूसरे वर्ष क्या होता है, इसका भी हमको जो है मिलने लगता है। क्या मिलता है हमको, इसका मिलने लगता है ब्याज का भी ब्याज मिलने लगता है, तो इसका ब्याज करेंगे तो पॉइंट सेवन हो जाएगा, और पॉइंट सेवन क्या दस परसेंट है, यानी पॉइंट पॉइंट सेवन जो है वो एक परसेंट हो जाएगा। और सात परसेंट के क्या करेंगे, सात सत्ते उनचास, यानी आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक्स्ट्रा क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर दोस्तों आपका एक जो है चार दस, चार दशमलव नौ एक्स्ट्रा हो जाएगा, यहाँ पर जुड़ क्या जाएगा चार दशमलव नौ, यानी इसका जो है सात परसेंट क्या हो जाएगा चार दशमलव नौ, यही टोटल कर दिया है, यही टोटल लिख दिया है आपका। तो देख रहे हैं आप यहाँ पर आप जो है यूनिट डिजिट से जाएंगे और जल्दी से क्वेश्चन को सॉल्व करके अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाएंगे, फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, बहुत ही कंफ्यूजन जब क्रिएट हो जाएगा, नहीं समझ में आएगा तो लगाएंगे मिश्रधन बराबर मूलधन, फिर कोष्ट में वन प्लस are बटा के हंड्रेड या फिर पी फिर अंडर रूट में वन प्लस are बटा के हंड्रेड और बाई के आपका जो टाइम रहेगा ऊपर उसको लिख देंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो फॉर्मूला उससे चलेंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर ए बी और सी के बीच क्या है, यहाँ पर बताया जा रहा है के बीच दोस्तों बताया गया पैसा कितना पैसा है, ग्यारह सौ बावन रुपया दोस्तों जो है का नुकसान, यहां पर क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है। यहां पर दोस्तों जो है विभाजित किया गया, नुकसान को विभाजित किया गया कितने चीज में, सात मतलब ये ए का है, आठ यानी ये बी का है और नौ यानी कि ये सी का है, ये नुकसान विभाजित हुआ है, तो ए का हिस्सा पूछा जा रहा है। देखिए टोटल हमारा ग्यारह सौ बावन है, ये हमको पता है, अगर सबको जोड़ दिया जाए वही आपका होगा, तो यहाँ पर इनको जोड़ेंगे तो आपका चौबीस हो जाएगा, क्या हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। और डायरेक्ट अगर इसको काट दें आप चौबीस से तो यहाँ पर डायरेक्ट आपका क्या देगा फोर्टी एट दे देगा, क्या देगा फोर्टी एट। अब दोस्तों इनमें फोर्टी एट का गुणा कर दीजिए, जिसका पूछ रहा है ए का पूछ रहा है तो फोर्टी एट इंटू क्या हो जाएगा, ए का है तो सेवन हो जाएगा, तो आठ सत्ते क्या होता है छप्पन, छह जिसका है तीन सौ छत्तीस इसका राइट आंसर आएगा, option number A right answer यहां पर हो जाएगा, ठीक है तीन सौ छत्तीस। अगर बी का पूछता तो हम अड़तालीस गुणा क्या कर देते आठ कर देते, सी का पूछता तो अड़तालीस गुणा के नौ कर देते, ऐसे करके हम ठीक है निकाल लेते हैं। अनुपात आप लोगों ने पढ़ा होगा, ए बी तथा सी ने क्या किया, पचास हजार रुपए कारोबार में जो है लगाया, प्रारंभ किया। बी ने सी की तुलना में छह हजार रुपये अधिक दिए, बी जो है सी जितना भी दिया उससे छह हजार ज्यादा दिया। ए ने बी की तुलना में दो हजार रुपये ज्यादा दिया, यानी कि अब जो है ये दो हजार और एक्स्ट्रा दे दिया बी की तुलना में, ठीक है, सी जितना था उसे छह हजार ज्यादा बी ने दिया और बी की तुलना में दो हजार ज्यादा दे दिया ए ने। यदि कुल लाभ दस हजार रुपये है तो ए का हिस्सा पूछा जा रहा है। ध्यान दीजिए, अगर हम बोलें A plus B plus C बराबर क्या हो जाएगा पचास हजार रुपए, ठीक है, तो क्या हो रहा है, सबसे छोटा इसमें सी होगा, क्योंकि देखिए बी जो है सी की तुलना में ज़्यादा दे रहा है 6000, और ए जो है बी की तुलना में, यानी ए सबसे ज़्यादा हो जाएगा, सी सबसे छोटा, बीच में आपका बी आ जाएगा। तो सी को हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा, अगर हम सी को एक्स मान लेंगे तो उसमें हम प्लस क्या 6000 कर देंगे तो बी हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर हम सी के जगह पे क्या करेंगे, सी के जगह पे हम यहाँ पर लिख रहे हैं इधर, क्योंकि इसमें जगह नहीं है, तो अगर हम सी के जगह पे एक्स मान लेते हैं, सी को क्या मान लेते हैं एक्स, तो बी बराबर क्या हो जाएगा, बी बराबर एक्स प्लस आपका 6000 हो जाएगा, ठीक है। और बी बराबर अगर एक्स प्लस 6000 है तो 2000 और उसमें प्लस कर देंगे, यानी एक्स प्लस 8000 लिख देंगे तो एक आ जाएगा। तो यहां पर हम लिख देते हैं एक्स एक जगह पे एक्स प्लस 8000। समझ में आ रहा है क्यों लिखे, क्योंकि बी बराबर था एक्स प्लस एक्स प्लस क्या था 6000, और एक्स क्या है सी है, तो A B C, A plus B plus C बराबर अगर 50,000 है तो सी बराबर अगर हम एक्स मान लेते हैं तो बी बराबर क्या हो जाएगा एक्स प्लस 6000, और क्योंकि बी से 2000 और अधिक है तो एक्स प्लस जो है 8000 लिख सकते हैं ए को, ठीक है। बराबर क्या हो जाएगा आपका पचास हजार रुपए। अब अगर अब इसको सॉल्व करेंगे तो आठ छह चौदह हजार रुपए, जो कि पक्षांतर कर देंगे इधर तो इधर हो जाएगा छत्तीस हजार, माइनस हो जाएगा तो छत्तीस हजार हो जाएगा। और ये एक्स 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 यानी थ्री एक्स, तो थ्री एक्स बराबर छत्तीस हजार हो जाएगा। तो यहां पर एक्स बराबर आपका क्या आ जाएगा बारह हजार रुपए, ठीक है। अगर x बराबर यानी c बराबर बारह हजार है, c बराबर क्या है अगर बारह हजार है तो इसमें छह हजार प्लस करने b आ जाएगा, यानी अगर ये बारह हजार है तो ये आपका अठारह हजार, सब हजार है, जीरो बढ़ा लीजिएगा तो हजार है। और अगर हम बारह हजार में आठ हजार प्लस कर दें यानी बीस हजार कौन है, ये बीस है, ये अठारह, ये बारह है हजार में, ठीक है। तो अब पूछा था क्या कि अगर कुल लाभ दस हजार है तो यानी इनका अनुपात हम कर लेते हैं, क्या हो जाएगा अनुपात, लगाने का अनुपात क्या हो जाएगा, बीस को कर दीजिए दस और इसको अठारह कर दीजिए नौ और ये हो जाएगा आपका छह, और कट रहा है नहीं, दस नौ छह का अनुपात आ रहा है, ठीक है। कुल है आपका कितना दस हजार रुपए है, यानी जो अनुपात होगा किसका पूछा है ए का हिस्सा, तो दसवां हिस्सा जो है ए का आपको बताना है। अगर ये टोटल जोड़ने पर कितना आ रहा है पच्चीस आ रहा है, तो यहां पर दोस्तों बहुत आसानी से आप निकाल सकते हैं, यानी कि आप रखेंगे दस हजार रुपए बटा के रखेंगे दस नौ आपका कितना हो जाएगा दस नौ उन्नीस और छह पच्चीस यानी पच्चीस, और गुणा के जिसका आपको पता लगाना है, ठीक है। तो आप जो है पता लगाना है किसका, हमको ए का पूछा जा रहा है, ए का हिस्सा। अगर बी का पूछा है तो गुणा आपका हम नौ कर देते हैं, लेकिन हम यहाँ पर दस करेंगे गुणा। क्यों? क्योंकि ये दस इसलिए कि ये दस क्योंकि हमको ए का पता लगाना था, ए बी सी का ये अनुपात है। तो पच्चीस से काट दिए डायरेक्ट, आप यहाँ पर पाँच से काट देते हैं, थोड़ा छोटा कर देंगे इसको, पचास पच्चीस और ये दो, और फिर आप पाँच से काटेंगे तो पाँच दूना के दस होता है, यानी कि ये आपका क्या हो जाएगा आपका दो हजार गुणा के दो यानी चार हजार रुपए राइट आंसर आएगा। डी यहां पर राइट आंसर होगा, चार हजार रुपए ए का। समझ में आया? नहीं समझ आया रिपीट करके देखिए, क्वेश्चन को रिपीट करके देखिए, सबसे आसान विधि मैं बता रहा हूं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर छठा क्वेश्चन, एक पंसारी की चार महीने की क्रमशः, चार महीने का क्रमशः कुछ पा रहा है दो हजार रुपये जो है आपका पच्चीस सौ रुपये, बत्तीस सौ पचास रुपये और बयालीस सौ पचास रुपये की बिक्री होती है, बिक्री बताया जा रहा है, ठीक है। पैंतीस सौ रुपये की औसत बिक्री प्राप्त करने के लिए पांचवें महीने, तो ये चार महीने का बता रहा है और पांचवें महीने के बारे में पूछ रहा है कि कितना हम बेच दें कि पैंतीस सौ रुपये औसत निकल जाए। तो औसत का अगर आपको फॉर्मूला पता है तो औसत का होता है फॉर्मूला क्या होता है, कुल योग, कुल योग। तो अगर हम इनको जोड़ दें, किसको, इन तीनों को, ठीक है, तो अब पहले ही बता दिया है कि अगर पांच वर्ष का दोस्तों जब है, ठीक है, तो आना चाहिए, तो कुल योग होता है, कुल योग की जगह पे हम इनको प्लस कर देते हैं, यानी दो हजार प्लस पच्चीस सौ प्लस बत्तीस सौ पचास प्लस बयालीस सौ पचास, ठीक है। और एक जो पूछ रहा है उसके लिए हम पहले x लिख देते हैं, ठीक है, या तो लास्ट में या तो बाद में, ठीक है, तो बाद में ही लिख देते हैं प्लस x। ये क्यों x लिखे हैं, ये क्योंकि पांचवें महीने का पूछ रहा है, वो हम महीने को x मान लेते हैं, ठीक है, और पांच महीने का है तो पांच नीचे लिख देंगे, और औसत कितना आना चाहिए, पैंतीस सौ आना चाहिए, ठीक है। तो अब इस पक्षांतर होगा तो पैंतीस का पांच में गुणा हो जाएगा तो आपका पचास पच्चीस दो हासिल हो जाएगा, और पाँच पंद्रह दो आपका क्या हो जाएगा, सत्रह हजार पांच सौ आना चाहिए टोटल योग। जबकि अगर आप योग को प्लस करें बयालीस सौ पचास और बत्तीस सौ पचास, पच्चीस सौ और दो हजार, इनको अगर जोड़ेंगे तो यहां पर आपका बारह हजार रुपये देगा। क्या देगा, बारह हजार रुपये देगा। तो अगर इन दोनों को घटा दें यानी डिफरेंस आप निकाल दें तो क्या आएगा आपका, यहाँ पर पचपन सौ रुपये जो है क्या होना चाहिए, होना चाहिए पांचवें महीने का, कि हमको पैंतीस सौ जो है क्या औसत आ जाए। तो पचपन सौ रुपये यानी डी राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। औसत के फॉर्मूला से ये आराम से हो गया है। नेक्स्ट देखिए, बी और सी एक काम चालीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। बी और सी हैं किसी काम को क्या करेंगे, चालीस दिनों में पूरा कर देंगे। तो हम यहां पर लिख दे रहे हैं डायरेक्ट बी प्लस सी क्या करेंगे, चालीस दिनों में कर सकते हैं। जबकि ए बी सी वह काम बीस दिनों में, यानी A plus B plus C काम को बीस दिनों में करेंगे।
कर सकते हैं। ए अकेले वह काम कितने दिनों में पूरा करेगा, ध्यान दीजिएगा, इसका एलसीएम लेंगे 40 और इसकी स्पीड आपकी एक हो जाएगी, इसकी स्पीड आपकी दो हो जाएगी, क्योंकि ये 20 दिन में कर रहा है और ये आपका 40 दिन में कर रहा है, ठीक है। हम क्या करते हैं 40 में, जिसे ये जो एलसीएम होता है इसमें इसका भाग देते हैं, तो एक आ रहा है, इस 20 से भागने के दो आ जाएगा, ठीक है। यानी आप समझिए, अगर आपका दिया हुआ मान है A plus B plus C बराबर दो और बी सी का वैल्यू यहाँ पर एक दिया हुआ है, तो आपका ए का वैल्यू नहीं आ जाएगा, क्या हो जाएगा, ए बराबर क्या हो जाएगा, ये वन है तो उधर पक्षांतर हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, टू माइनस वन यानी कि वन आ जाएगा, ए बराबर बी वन आ जाएगा। तो काम अगर 40 है और एक की स्पीड से आप काम करेंगे तो 40 दिन ना लगेगा। तो वही पूछ रहा है ए अकेले कितने दिन में काम करेगा, 40 दिन में करेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, ये बहुत ही आसान है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। नहीं समझ में रिपीट करके देखिए, लेकिन पेपर से पहले सब देख लीजिए, देख लेंगे आप, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, ए बी से आधा कुशल है जो सी से तिगुना कुशल है, ये तीनों मिलकर एक काम कितने दिनों में पूरा कर सकेंगे यदि बी अकेले यह काम छह दिनों में कर सकता है। ध्यान देंगे, अगर हम जब अनुपात लगाते हैं तो जैसा जैसा बोलता है अगर वैसा नहीं होता है तो हम उसमें चेंजेस करते जाएंगे, ठीक है। ए बी से आधा कुशल है, यानी अगर बी दो है तो ए एक हो जाएगा, लेकिन जो जो मतलब सेकंड पर्सन होता है और मतलब फर्स्ट पर्सन होता है, तो जो मतलब सेकंड पर्सन यानी बी क्या है, सी से तिगुना कुशल है, तो सी ऐसा कुछ जरूर होगा उससे तीन गुना कुशल होगा, यानी इसको लिख सकते हैं दो बटा के तीन लिख सकते हैं इसको चाहे तो, लेकिन अनुपात को सही करने के लिए हम क्या करेंगे, अगर हम इसको दो लिखते हैं तो इसको छह लिख देंगे, क्योंकि तीन गुना कुशल करना है बी को, तो इसका अनुपात क्या हो जाएगा दो, और इसका आधा ये है यानी तीन हो जाएगा। अनुपात फाइनली जो हमको इसमें लिखना है वो लिखना है तीन छः दो, क्या लिखना है तीन छः दो, ये अनुपात है इनके कुशलता का, ठीक है। इस जो है इतनी सी भाषा से हमने इसको निकाला है। ये तीनों मिलकर एक काम को कितने दिन में पूरा कर सकेंगे नहीं पता, क्योंकि काम ही नहीं पता है हमको। यदि बताया देखिए काम को, यदि बी अकेले यह काम छह दिनों में पूरा कर सकता है, बी की स्पीड आपको नहीं पता है छह, और छह दिन में करेगा यानी काम आपका निकल जाएगा छचरा के छत्तीस, छह दिन में काम कर रहा है। आप तीनों मिलकर इसी काम को करवाना है, तो छह प्लस तीन क्या हो जाएगा नौ, और दो आपका क्या हो जाएगा ग्यारह, यानी छत्तीस बटा के अगर ग्यारह लिखेंगे तो क्या आएगा, तो ग्यारह तीन तैंतीस यानी तीन, फिर उसके बाद क्या आएगा आपका, फिर तीन उतरेगा, ठीक है, पॉइंट लगाएंगे, फिर क्या होगा आपका यहाँ पर जीरो बढ़ाएंगे, दो बार मिल जाएंगे, ठीक है, तो अब ग्यारह दुना के बाईस यानी बाईस यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद भाग दे रहे हैं हम इसमें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसमें से क्या आएगा आठ आएगा यानी अस्सी हो जाएगा, फिर तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर यानी तीन दशमलव दो सात जो आंसर है वही सही होगा बी, ठीक है, छत्तीस बटा के ग्यारह।
तीन दशमलव दो सात। नेक्स्ट आ जाइए यहां पर नौ नंबर क्वेश्चन पेपर का। एक्स ने आठ घंटे में पचहत्तर किमी की दूरी तय की, ठीक है, किया, पॉइंट में आ जाएगा क्या? नहीं नहीं नहीं, कुछ और बोला है उन्होंने, मतलब क्या किया, एक्स ने क्या किया, आंशिक रूप से पैदल पांच किमी प्रति घंटा की गति से और आंशिक रूप से साइकिल पर बारह किमी प्रति घंटा की गति से यात्रा की। एक्स द्वारा पैदल जो दूरी तय किया है वो पूछा जा रहा है। तो इसको मान करके जो मैं फॉर्मूला, जो मैं तरीका बता रहा हूं, अगर आप इसको सीख गए तो कोई भी क्वेश्चन कर लेंगे। बिल्ली कुत्ता ऐसे करके बहुत सारी चीजें आती हैं। जैसे हम मान लेते हैं कि वो क्या, क्योंकि साइकिल का पैदल और साइकिल का स्पीड दिया हुआ है, इसलिए इधर हम मान लेते हैं पैदल के लिए, इधर मान लेते हैं साइकिल के लिए। अनुपात में निकाल लेंगे समय का, उसके बाद या स्पीड का पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर देखिए क्या बोल रहा है, मान लेते हैं कि आठ घंटा टोटल चला है ना, मान लेते हैं कि टोटल ये पैदल चला होता, तो अगर आठ घंटे में पैदल चला होता तो कितनी दूरी चलता आठ घंटे में? पैदल पांच की स्पीड है, पांच की स्पीड है, और मान लेते हैं कि टोटल आठों घंटा वो पैदल ही चला था, तो आठ पांच क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। लेकिन चालीस किमी चलना चाहिए था, लेकिन चला कितना, पचहत्तर, तो बीच में लिखिए पचहत्तर को, ठीक है। अब यहां पर देखिए साइकिल वाला देख लीजिए, मान लेते हैं कि टोटल दूरी क्या था, जितना घंटा चलना था साइकिल से चला, साइकिल की स्पीड क्या है बारह, बारह की स्पीड से चला, कितने घंटा चला, आठ घंटा माने हैं पूरा टोटल, तो क्या हो जाएगा, बारह बटे क्या हो जाएगा आपका, छियानवे हो जाएगा, यानी छियानवे चला, लेकिन यहाँ पर चला कितना है पचहत्तर। अब ये अनुपात में आ जाएगा, इसका इधर माइनस करके लिखिए, इधर इसका इधर, तो छियानवे में से पचहत्तर को घटा देंगे कितना आ जाएगा आपका, इक्कीस आ जाएगा, और पचहत्तर में से चालीस को घटा देंगे कितना आ जाएगा आपका, पैंतीस आ जाएगा, ठीक है। अब इसको काट लीजिए, अनुपात निकल जाएगा सात से सत्तरी के इक्कीस और सात पच्चीस पैंतीस, यानी तीन और पांच का अनुपात आ चुका है, और तीन और पांच जोड़ेंगे तो आठ भी आता है, आठ घंटे, तो बिल्कुल आपका समय का आ चुका है, ठीक है। ये साइकिल से इतना समय चला और इतना समय कितने किसे चला, सॉरी इतना समय पैदल चला, पैदल के सामने है तो ठीक है, और ये साइकिल वाला निकल गया है तो ये साइकिल के सामने है तो पांच घंटा चला, यानी कि अगर पूछ लिया जाए कितना जो पैदल चला तो आपका पांच की स्पीड से तीन घंटा, यानी पांच ते पंद्रह, पंद्रह किमी, पांच ते पंद्रह। अगर साइकिल से पूछ लेता तो पांच का अनुपात है, यानी बारह पाँचे साठ, बारह पाँचे साठ किमी जो है ये साइकिल से चला, और इसमें से पंद्रह किमी, पांच ते पंद्रह होता है, ये अनुपात हम निकाल चुके हैं तीन और पांच का, बस ऐसे ही आराम से निकाल लिए, ठीक है। तो ये पांच ते पंद्रह किमी पैदल चला, पैदल चलने वाली चीज पूछा जा रहा है तो डी राइट आंसर हो जाएगा। अगर साइकिल पूछता तो साठ किमी की दूरी साइकिल से चला हुआ है, ठीक है। समझ में आ गया है? नहीं समझ में आया रिपीट करके देखिए, जरूर समझ में आएगा। बहुत ही आसान तरीका मैं बता रहा हूं जिससे आप आराम से क्वेश्चन को कर लेंगे, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात करेंगे 10 सेमी त्रिज्या वाले, यानी कोई वृत्त है, इसका जो है ये त्रिज्या होता है, आर होता है, ठीक है, वाला एक गोला पिघलाया जाता है। जो भी चीज पिघलाया जाएगा उसके आयतन में कमी नहीं आती है, ठीक है, और पिघलाया जाता है और 10 सेमी, 10 सेमी ऊंचाई वाला शंकु बनाया जाता है। शंकु का व्यास पूछ रहा है, व्यास क्या होता है? ये जो आपका वृत्त है ये टोटल व्यास होता है, आधा त्रिज्या होता है, यानी त्रिज्या अगर हम आर निकालेंगे उसमें 2 का अगर हम गुणा कर दें तो हमारा व्यास निकल जाएगा, ठीक है। तो यहां पर आप समझिएगा, जब भी कोई चीज का मेटल का वो बना होगा उसको पिघलाएंगे, आयतन हमेशा समान हो रहेगा। तो गोले का जो आयतन है बराबर जो होगा वो शंकु का आयतन होगा, शंकु का आयतन, ठीक है, आयतन दोनों का बराबर होता है। तो गोले का होता है चार बटा के तीन, फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, पाई आर क्यू होता है, ठीक है, गोले का। और शंकु का क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. अब इसमें बस आपको मान को रखना है, पहले तो आप तीन से तीन को काट दीजिए, ठीक है, पाई से पाई को काट दीजिए, ठीक है, इसका बाईस बटा सात मान होता है, वैसे आप डायरेक्ट काट सकते हैं। उसके बाद अब जो जो दिया है, क्या सेमी त्रिज्या वाले गोले में, तो त्रिज्या का मान यहाँ पर चार है ही, गुणा के क्या दिया है, दस दिया है, तो दस गुणा के दस, इसको तीन बार लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर आप दस के पावर तीन लिख सकते हैं डायरेक्ट, ठीक है। और यहां पर आपका आर स्क्वायर बचा हुआ है, बाकी आपका एच बचा हुआ था। एच के लिए भी बोला है ऊंचाई आपका दस सेमी, यानी आप यहां पर दस लिख सकते हैं। इस दस से इसको काट करके दो बना दीजिए, ठीक है। फाइनली आपका जो है आर स्क्वायर बराबर, तो आर निकालने के लिए क्या करेंगे, आर निकालने के क्या करेंगे, इस सबको रूट में डाल देंगे। चार बचा हुआ है तो चार को लिख सकते हैं दो गुणा के दो, और दस के घाते दो है यानी दस गुणा के दस लिख सकते हैं इसको, बराबर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। रूट हटेगा, जोड़ा बाहर आएगा, यानी कि आर बराबर आपका जाएगा दो गुणा के दस, यानी कि ट्वेंटी बराबर क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। और क्योंकि आर अगर दोस्तों ट्वेंटी है तो व्यास क्या होता है, इसका दो गुना होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया वृत्त में आप टोटल ये आर होता है, ये पूरा व्यास होता है। तो यहाँ पर चालीस राइट आंसर हो जाएगा, व्यास क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को, और नहीं समझ में आए तो रिपीट करके देखिएगा, पेपर है और इससे आसान भाषा में कोई नहीं समझाएगा, दो दो चार चार लाइन में आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, एक सेट में तीन से शुरू होने वाले लगातार पांच पूर्णांक, यानी तीन से शुरू होंगे तो लगातार है तीन चार पांच छः सात, पांच पूर्णांक हो गए। यदि सेट में सबसे बड़ा पूर्णांक हटा दिया जाए, यानी सात को हटा दिया जाए, तो उस सेट के औसत में कितने प्रतिशत की कमी आई। तो औसत बराबर क्या होता है? औसत बराबर आपका होता है योग, कुल योग, कुल योग यानी कि तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात, और संख्याएं टोटल नीचे संख्याएं तो कितनी है संख्या, एक दो तीन चार पाँच, यानी पाँच। इनको जोड़ेंगे तो क्या आएगा आपका, ये आपका सात हो जाएगा, सात पाँच बारह, बारह छः अठारह, अठारह और सात अठारह और सात आपका हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस बटा के पाँच यानी काटेंगे तो पाँच इसका औसत आएगा। नेक्स्ट वाले में क्या बोला है कि अगर हम बड़ी संख्या को हटा देंगे, यानी नेक्स्ट और औसत जो निकालेंगे उसमें लिखेंगे तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः, सात को नहीं लिखना है, और नीचे संख्या चार हो जाएगा क्योंकि संख्या देखिए एक दो तीन चार, ठीक है, यानी इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस में से आप पच्चीस था ये, यानी कि यहाँ पर दोस्तों क्या हो जाएगा आपका अट्ठारह हो जाएगा। जोड़िए सात पाँच बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह बटा के चार, यानी इसको लिख सकते हैं फोर पॉइंट फाइव, यानी कमी जो आई है देखिए कितने का आ रहा है, पॉइंट फाइव का कमी आया कितने पे, पांच पे, यानी दस प्रतिशत की कमी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फाइव का दस परसेंट क्या होगा, यहाँ पॉइंट लगाते हैं, आराम से पता चल जाएगा, ठीक है, फॉर्मूला से भी आप कर सकते हैं। राइट आंसर बी हो जाएगा दस परसेंट। एक जो है जिसे मान लीजिए सौ लिखा हुआ है, इसमें अगर एक जीरो छोड़ करके एक संख्या छोड़ करके पॉइंट लगाते हैं तो दस परसेंट की वैल्यू आती है, यानी सौ का दस परसेंट दस हो जाएगा। और अगर दो पॉइंट छोड़कर करते हैं तो एक परसेंट की वैल्यू आती है। इससे काफ़ी जो है अंक को निकालने में आसानी होती है, इसलिए मैं ये बता रहा हूँ। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम दो पूर्णांकों का योग है जिसका गुणनफल क्या आएगा, न्यूनतम होना चाहिए और उनका गुणनफल आना चाहिए चौंसठ। तो ये आप जानते हैं आठ गुणा के आठ क्या होता है, चौंसठ होता है, लेकिन आठ आठ गुणा के आठ है ना, तो इनका योग पूछ रहा है, तो आठ प्लस आठ यानी सोलह राइट आंसर होगा, ठीक है। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम जो है दो पूर्णांकों का योग है, तो सोलह कहीं दिया होगा जो योग है जो कि न्यूनतम है। आप चौंसठ और भी बना सकते हैं, सोलह चौके चौंसठ होता है, लेकिन सोलह में चार फिर प्लस करेंगे तो आपका बीस ना हो जाएगा, न्यूनतम बताना है तो सोलह यहाँ पर आठ गुणा के आठ यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। आप चाहें तो इक्वेशन बना के भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। जब ऑप्शंस आपके पास हो तो ज़्यादा इक्वेशन या ज़्यादा उसको सॉल्व करने के चक्कर में नहीं, आंसर करके नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने में समय दीजिए, ठीक है, यही स्मार्ट तरीका होता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसके द्वारा बारह सौ को एक पूर्ण वर्ग बनाने के लिए गुणा किया जाना चाहिए। बारह सौ देखिए एक पूर्ण वर्ग नहीं है, वर्ग आप जानते हैं कौन कौन सा होता है, एक तो आपका पहले तो आप छोटा संख्या क्या है चार है, तो चार सौ तो ये है नहीं, दो जीरो है यानी ये वर्ग होगा तो एक जीरो हो जाएगा, ये तो आपको पता है।
चार रहेगा तो दो हो जाएगा, यानी चार सौ रहता तो इसका क्या हो जाएगा, दो इसका हो जाता है, इसका जीरो, यानी बीस का ये हो जाता है। अगर नौ सौ नौ होता है नेक्स्ट तीन का, ठीक है, तो इसका होता क्या हो जाएगा, तीन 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 नौ सौ रहता तो एक जीरो हो जाता है, यानी तीस का ये वर्ग हो जाता। नेक्स्ट देखिए उसके बाद नौ के बाद क्या आता है, चार क्या होता है, सोलह होता है, फिर तो बारह तो आया ही नहीं। कि, किससे गुणा करें कि ये वर्ग बन जाए, तो देखिए बारह में क्या गुणा कर सकते हैं, दो से गुणा करेंगे तो चौबीस होगा, चौबीस किसी का वर्ग है नहीं है। तीन से गुणा करेंगे छत्तीस होगा, छत्तीस किसका वर्ग है, बिल्कुल है छः का वर्ग है, ठीक है, यानी छत्तीस सौ। इसमें तीन से गुणा करेंगे आप तो हो जाएगा क्या, छत्तीस सौ, जो कि साठ का वर्ग है, ठीक है। इसका इसका क्या हो जाएगा, छः गुणा के छः लिख सकते हैं इसको, एक जीरो के सौ के लिए क्या करेंगे, दस कर देंगे, दस गुणा के दस, यानी साठ का वर्ग जो है यहाँ पर तीन से गुणा करने पर आपको प्राप्त हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर इसको सॉल्व करना है, तो आप इसको डायरेक्ट इस तरह से लिखेंगे, जब से जहां से छोटा है उसको लिखेंगे पहले। तो चौंसठ के लिए क्या कर सकते हैं, आठ गुणा के आठ लिखते हैं, तो इसको एक बाहर आ जाएगा ये, ठीक है। तो इस वाले को तोड़ दिए हम, आठ लिख लिए तो तिहत्तर, अब यहाँ तक सॉल्व कर रहे हैं हम, तिहत्तर प्लस आठ हो जाएगा, ठीक है। इसको तोड़ करके लिख दिए हैं छोटा करके, तो तिहत्तर और आठ आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पर इक्यासी हो जाएगा अंडर रूट में। तो इसको इक्यासी क्या लिख सकते हैं, नौ लिख सकते हैं, यानी यहाँ तक खत्म कर दिए। अंडर रूट में अब क्या क्या हो जाएगा, सत्ताईस प्लस नौ हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक खत्म हो चुका है। तो सत्ताईस में नौ को प्लस करेंगे क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, ये भी अंडर रूट में है, तो छत्तीस को यहाँ तक खत्म कर दिए, यानी कि छः लिख सकते हैं, यानी अंडर रूट में तीन प्लस छः यानी क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो नौ को अंडर रूट में क्या लिख सकते हैं, तीन लिख सकते हैं, तो तीन फाइनली इसका राइट आंसर आएगा सी, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है, तीन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, यदि x by Y बराबर चार बटा के पांच है, ठीक है, तो यहां पर पूछा जा रहा है y का मान, तो क्या करिए, यहाँ पर x का मान निकाल करके यहाँ पर रख दे, रख दीजिए। प्रतिस्थापन विधि जो हिंदी में कहते हैं, वैल्यू पुट करना, यानी x by Y का लिखा हुआ ना, तो यहाँ पर x बराबर क्या आ जाएगा, y का उधर गुणा हो जाएगा, x बराबर अब क्या हो जाएगा, चार वाई बटा के पांच। अब यही वैल्यू इसमें रख दीजिए, इसमें इस वाली इक्वेशन में मैं रख रहा हूं सेवन मल्टीप्लाई बाय किससे, फोर वाई अपॉन फाइव। आप चाहें तो लिख सकते हैं इसके लिए, तो आप डायरेक्ट लिखना चाहें तो डायरेक्ट लिख सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा सॉल्व करने के लिए लिख रहा हूं, छः वाई बराबर क्या हो जाएगा उनतीस। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्या हो गया, यहाँ पर आपका सच्चौ का क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस वाई लिख सकते हैं आप यहाँ पर, अट्ठाईस वाई और बटा के पाँच प्लस छः वाई बराबर उनतीस। इसमें आप एलसीएम ले लीजिए पाँच और ये अट्ठाईस वाई का अट्ठाईस वाई आ जाएगा, यहाँ पर वन रहता है तो यहाँ पर पाँच जो एलसीएम रहेगा वो ऊपर गुणा हो जाएगा तो पाँच छः का तीस हो जाएगा, तीस वाई, ठीक है। और यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा उनतीस, इसका पक्षांतर होगा तो उनतीस में दोस्तों आपका गुणा हो जाएगा पाँच का, ठीक है, तो पाँच का गुणा हो जाएगा उनतीस में तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों एक सौ पैंतालीस हो जाएगा और ये तीस और अट्ठाईस प्लस हो जाएगा कितना हो जाएगा, कितना वाई हो जाएगा यहाँ पर तीस और अट्ठाईस अट्ठावन हो जाएगा, अट्ठावन हो जाएगा वाई बराबर क्या हो जाएगा एक सौ पैंतालीस, तो एक सौ पैंतालीस बटा के आपका अट्ठावन जो है वाई का वैल्यू हो जाएगा। काटेंगे ढाई देगा, two point five, two point five option number A में है, यही राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, आगे बढ़िए। दो संख्याओं का महत्तम जो है समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक, मतलब कि यहाँ पर एलसीएम और एचसीएफ के बारे में बात हो रही है, एचसीएफ और एलसीएम के बारे में, ठीक है। दो और साठ है, यदि उन संख्याओं में से एक दूसरे की तुलना में चौदह अधिक है तो छोटी संख्या ज्ञात करिए। देखिए एक फॉर्मूला होता है म स गुणा ल स, म स गुणा ल स बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, ठीक है। तो म स क्या दिया है दो गुणा के ल स यानी साठ, ठीक है। एलसीएम आपका देखिए म स दिया हुआ है यहाँ पर दो और यहाँ पर एलसीएम यानी कि ल स आपका साठ दिया हुआ है, पहली संख्या और दूसरी संख्या देखिए, यानी कि आपको मौसा गुणा के लस से जो प्राप्त होगा वही पहली संख्या और दूसरी संख्या गुणा करने पे भी प्राप्त होगा। लेकिन यहां पर क्या बोला है कि पहली संख्या दूसरी से क्या है, अगर हम मान लेते हैं कि ये संख्या x है तो दूसरी संख्या क्या होगा, x plus चौदह हो जाएगा, ठीक है। यानी कि आप 120 यहां पर प्राप्त करेंगे, 120 और यहां पर इसको गुणा कर देंगे, क्या हो जाएगा आपका, यहां पर आपका क्या हो जाएगा x स्क्वायर प्लस फोर्टीन क्या हो जाएगा यहां पर जो है x हो जाएगा। लेकिन आप इतना इक्वेशन सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आप चाहे तो डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं, इसको आप वो हो जाएगा द्विघात समीकरण बन जाएगा। लेकिन आप डायरेक्ट इस तरीके से कर सकते हैं जैसे कि मैं बता रहा हूं, यहां तक पहुंच गए आप, ठीक है। द्विघात समीकरण सॉल्व करने के लिए फिर आपका एक्स का मान आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे आप कर सकते हैं, द्विघात समीकरण भी मैंने बता रखा है। लेकिन आपको ये आप खुद ऐसे दिमाग लगाइए कि कैसे हम 120 ला सकते हैं कोई संख्या को गुणा करके। लेकिन यहाँ पर शर्त यह है कि क्या होना चाहिए, एक जो है दूसरे का से चौदह ज्यादा होना चाहिए। देखिए मान लेते हैं ऑप्शंस में से छः पाँच चार दिया हुआ है, तो मान लेते हैं अगर छोटी संख्या चार है, ठीक है, तो इससे चौदह ज्यादा करेंगे तो यानी अट्ठारह आना चाहिए, तो अट्ठारह गुणा के चार करने पर एक सौ बीस देगा नहीं देगा।
मान लेते हैं छोटी संख्या क्या है, पाँच है, ठीक है, मान लेते हैं ऐसे द्विघात समीकरण नहीं सॉल्व करना है तो दिमाग में ऐसे करने के लिए मैं बोल रहा हूँ। तो अगर यहाँ पर चौदह प्लस कर देंगे, पाँच में चौदह प्लस करेंगे क्या हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, तो उन्नीस को गुणा करने में पाँच से कभी देगा एक सौ बीस, नहीं देगा। लेकिन यहाँ पर पता चल गया कि छोटी संख्या क्या है, छः है, और इसको गुणा करने बीस करने पर क्या हो जाएगा, एक सौ बीस दे देगा, यानी कि छोटी संख्या छः हो जाएगा, बड़ी संख्या बीस हो जाएगा, ठीक है। ऐसे कर सकते हैं, या द्विघात समीकरण निकल ही गया था उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, छोटी संख्या छह है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर सत्रह नंबर क्वेश्चन, चार संबंधे नौ यानी अनुपाते नौ के अनुपात में ए और बी के बीच जो है कैंडियां बांटी गई हैं उनतालीस, वितरित की जाती हैं। बी को ए से कितनी अधिक कैंडियां मिलती हैं, ध्यान दीजिए पांच पांच अनुपात में ज़्यादा मिल रहा है, टोटल उनतालीस कैंडियां हैं और चार और नौ जोड़ेंगे तो तेरह हो जाएगा। तो ये आपको x की वैल्यू पता चलेगा, फोर एक्स कर लीजिए इसको और नाइन एक्स कर लीजिए, x की वैल्यू पता चलेगा क्या हो जाएगा, उनतालीस बटा के तीन, तेरह सॉरी, तो तेरह तेरह छब्बीस तेरह उनतालीस होता है, तीन एक्स बराबर तीन हो जाएगा। तो आपका कैंडिया ए को जो मिला है और बी को जो मिला है पता चल जाएगा आपको। चार तेई एक्स की जगह पे तीन रख दे रहे हैं तो चार तेई आपका क्या हो जाएगा बारह और कैंडी, और ये क्या हो जाएगा नौ तरीके आपका क्या हो जाएगा सत्ताईस कैंडी। अब पूछा है अंतर बी को ए से कितनी अधिक है, तो सत्ताईस में से बारह घटा देंगे, पंद्रह कैंडी अधिक मिला हुआ है, ठीक है, बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। या पाँच एक्स है तो पाँच एक्स ज़्यादा है तो आपका पाँच गुणा के तीन, एक्स का वैल्यू तो हम निकाल दिए थे, तो पाँच तीन पंद्रह, बी राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे दस प्रतिशत और तीस प्रतिशत के लगातार चिन्हित, मतलब यहाँ पर ज़्यादा किया गया है, करने के बाद बीस प्रतिशत की बीस प्रतिशत की छूट पर एक वस्तु बाईस सौ अट्ठासी रुपये में बेची गई। वस्तु का लागत मूल्य, तो मान लेते हैं कि लागत मूल्य x था, क्या किया गया पहले इसमें 110 बढ़ाया गया, यानी 110 बटा के सौ लिख दीजिए। फिर क्या किया गया एक बार और 30 परसेंट भी बढ़ाया गया, तो 130 बटा के सौ कर दीजिए, और 20 परसेंट की छूट दी गई, तो अब देखिए उसको घटा देंगे, 100 में से 20 को घटा देंगे क्या आ जाएगा 80 बटा के सौ। ये करने के बाद जो संख्या में x जो हो गया वो क्या हो गया बाईस सौ अट्ठासी हो गया, क्या हो गया बाईस सौ अट्ठासी ये हो गया, ठीक है। तो आप यहां पर काटिए डायरेक्ट, आप इसको इससे काट दीजिए जीरो जीरो, और यहां से ये जीरो काट दीजिए, अस्सी है, इसको आप चाहे तो बीस से काट करके छोटा कर सकते हैं या फिर और भी आप काट सकते हैं, जैसे इसको आप काटिए तो ये आप काट दीजिए ये क्या हो जाए आपका, अस्सी को बीस से काटेंगे तो आपका चार बार में कट जाएगा, इस ये पांच बार में कट जाएगा। अब पक्षांतर कर दीजिए, क्या पक्षांतर, x बराबर क्या हो जाएगा आपका, ध्यान दीजिए बाईस सौ अट्ठासी है और ऊपर वाले चीज़ नीचे आ जाएंगे, तो ऊपर के लिए क्या होगा, ये पाँच गुणा के पाँच और गुणा के सौ हो जाएगा ऊपर, और नीचे क्या हो जाएगा आपका ग्यारह गुणा के क्या हो जाएगा तेरह और गुणा के आपका चार हो जाएगा। चार से इसको काट दीजिए आप, अगर और कट कट तो जाएगा ये, ये चार से काट देंगे तो क्या हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। और यहाँ पर ये ग्यारह दूना के बाईस दो बार में कट रहा है, फिर जीरो और ग्यारह आठ है आपका क्या हो जाएगा अट्ठासी, यानी दो सौ आठ ये हो गया, ठीक है। और तेरह से काटेंगे तेरह एकम तेरह, इसको काटेंगे तेरह से अगर तो तेरह एकम तेरह, बीस के लिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका बचेगा सात, सॉरी तेरह एकम तेरह एक बार में काटेंगे ये तो आपका क्या देगा फाइनली, ये देगा आपका सात, और यहाँ पर तेरह तेरह छब्बीस तेरह उनतालीस तेरह चौका बावन तेरह पच्चीस पैंसठ तेरह छः अठहत्तर, तो यह तेरह छः अठहत्तर यानी छः बार में सोलह बार में कट करके खत्म हो जाएगा। तो सोलह गुणा के पच्चीस जो होगा, सोलह गुणा के पच्चीस गुणा के पाँच, यानी कि यहाँ पर एक सौ पच्चीस, यानी कि दोस्तों इसको आप गुणा करेंगे अगर एक सौ पच्चीस में सोलह का अगर आप गुणा करें तो देखिए पाँच छः तीस, सोलह सोलह बत्तीस, सोलह तैंतालीस, सोलह चौक चौंसठ, सोलह पच्चीस अस्सी, यानी यहाँ पर आठ हो जाएगा। और सोलह सोलह दूनी आपके बत्तीस और आठ आपका हो जाएगा चालीस, फिर आपका जीरो जीरो जीरो, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चार आएगा और सोलह एकम सोलह और चार बीस, यानी कि दोस्तों यहाँ पर दो हज़ार राइट आंसर आएगा, दो हज़ार यहाँ पर डी राइट आंसर होगा। मैंने एक एक करके एक एक चीज़ तोड़ तोड़ के आपको बताया, डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। वैसे मैं यूनिट डिजिट से समझ गया था, ठीक है, यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए और लास्ट जो क्वेश्चन है वो देखिए, यहाँ पर कपड़े का एक टुकड़ा छः सौ रुपये में खरीदा गया, सिलाई शुल्क के रूप में चालीस रुपये देने के बाद, चालीस रुपया देने के बाद यानी छः सौ का क्या हो जाएगा छः सौ चालीस रुपया हो गया। के बाद इसको प्राप्त करना है क्या, इसको प्राप्त करना है कितना प्रतिशत है, साढ़े बारह प्रतिशत लाभ प्राप्त के लिए इसको क्या करना है, कितने कीमत पर बेचा जाएगा। तो साढ़े बारह आपको प्राप्त करना है, तो साढ़े बारह परसेंट के लिए सौ इसको गुणा कर दीजिए। तो इसको गुणा करने के लिए पॉइंट हटाने के लिए हम क्या करेंगे, नीचे एक जीरो बढ़ा देंगे और इसको एक सौ पच्चीस मान लेंगे, ठीक है। तो इससे आप डायरेक्ट जीरो से जीरो काट दीजिए और पच्चीस चौके और पच्चीस पाँचे, ठीक है, कट गया। और आपका सोलह चौके चौंसठ होता है, ठीक है, सोलह पच्चीस, आप एक सेकेंड, यहाँ पर क्या हुआ, ये कट गया जीरो से जीरो, और यहाँ पर 640 था, ठीक है, यानी कि सोलह पच्चीस आपका 80 हो जाएगा। तो 80 क्या होगा, ये होगा साढ़े बारह परसेंट। तो जो 80 होगा वो क्या होगा, वो 640 में जुड़ेगा। तो ये टोटल बेचा जाना चाहिए कितने में, तो 80 इसमें जोड़ देंगे, यानी कि यहाँ पर आपका 12 के लिए ये हो जाएगा 720 रुपये में अगर हम बेचेंगे तो 640 पे हमको क्या होगा, साढ़े बारह परसेंट का लाभ हमको प्राप्त हो जाएगा, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, डी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया। 80 क्या निकला है, ये 640 का साढ़े बारह परसेंट है, तो ये प्लस करना है हमको, तो यही तो लाभ चाहिए। तो ये है आपका पूरा मूल्य, इतना हमारा लागत लगा हुआ है, चालीस रुपया सिलाई और ये 600 का हमारा कपड़ा, तो 640 पे हमारा लागत लगा हुआ है, इस पे हमको अस्सी रुपये और प्लस करेंगे तभी तो हमको मिलेगा साढ़े बारह परसेंट का लाभ। तो सात सौ बीस रुपये में हम बेचेंगे, डी राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए ये था पेपर सॉल्व UP Police का। आशा करते हैं हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज लाइक एंड शेयर। धन्यवाद।